नमस्कार, आप सबके सवालों के साथ आपका दोस्त कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता है Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सबका क्वेरी था कि Upstox पे इंट्राडे ट्रेड कैसे करते हैं, आप बताएं। तो आज का जो वीडियो है वो इंट्राडे ट्रेड के बारे में ही है। वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें। तो यहाँ पे देखें आपको जो है सेंसेक्स और निफ्टी का जो है अपडेट दिख जाएगा। इसके बाद क्या करें, आप अपना Upstox अकाउंट लॉगिन कर लें। यहाँ पे आपको देखें प्लस का साइन दिख रहा होगा, इस पे आप क्लिक कर दें। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको स्टॉक ऐड करने के लिए बोलेगा, तो आप कोई सा भी स्टॉक जो आपको फेवरेट हो यहाँ पे सर्च करके ऐड कर लें। एनएससी और बीएसई में कोई सा भी में ट्रेड कर सकते हैं आप, national stock exchange, Bombay stock exchange, कोई कंपल्सन नहीं है। तो ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे देखें, यहाँ पे इक्विटी है एनएससी एक्सिस Bank का, तो यहाँ पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप क्या करें, फंड्स देख लें। फंड्स में आपको दिख जाएगा क्या आपके कितने बैलेंस हैं आपके और क्या आपने मार्जिन यूज्ड किया है। पोर्टफोलियो में आपका जो भी इंट्राडे ट्रेड होगा, चाहे आपने होल्डिंग से सेल किया हो या आपने कुछ भी किया हो, चाहे आप बाई सेल किया हो इंट्राडे में, आपको सारा का सारा पोजीशंस में दिखेगा। प्रॉफिट एंड लॉस में दिख जाएगा कितना हो रहा है नहीं हो रहा है। होल्डिंग्स में जो आपने लॉन्ग टर्म स्टॉक होल्ड किया हुआ है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। मतलब डिलीवरी में आज आपने इसको बाई किया और आपने सेल नहीं किया तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस में आपको कितना प्रॉफिट एंड लॉस हो रहा है वो दिख जाएगा। इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितना है, करंट वैल्यू कितना है, तो आप चेक कर सकते हैं। तो अब वॉच लिस्ट पे चले आए। यहाँ पे आप देखें एक्सिस Bank है, एक्सिस Bank पे क्लिक करना है आपको। आपको यहाँ पे ओवरव्यू दिख जाएगा प्राइस का, एक्सिस Bank लिमिटेड का। यहाँ पे आपको मार्केट डेप्थ दिख जाएगा, सेलर प्राइस और बायर प्राइस। आप जब भी स्टॉक बाई करते हैं सेलर से बाई करते हैं, और जब भी आप स्टॉक सेल करते हैं बायर को सेल करते हैं, तो इस दोनों प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप लॉस कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस ना हो। तो इसके बाद बाई के ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे ही आप बाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको क्वांटिटी पूछ रहा है, आप क्वांटिटी यहाँ पे पुट कर दें। क्वांटिटी पुट करने के बाद यहाँ पे ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी जो है आप सिंपल रखें, कवर ऑर्डर, ओसीओ ऑर्डर और आफ्टर मार्केट ऑर्डर, ये इसका वीडियो बनाया है मैंने, जाके आप देख सकते हैं। तो सिंपल रहेगा। Order type, limit, market. Market मतलब जो प्राइस चल रहा है अभी मार्केट में वही प्राइस पे आपका बाई हो जाएगा। लिमिट मतलब आपको जो है अपना प्राइस पुट करना है, किस प्राइस पे आप ऑर्डर बाई करना चाहते हैं। तो जैसे मान लो 447 चल रहा है अभी, आपको लग रहा है कि ये 445 आएगा, तो आप 445 पे ऑर्डर प्लेस करके छोड़ दो। Buy price 445, product delivery, तो मुझे डिलीवरी नहीं करना, इंट्राडे करना है। डिलीवरी मतलब क्या होता है, आपने बाई किया और उसको लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करोगे, तो इसमें आपका पूरा मार्जिन ब्लॉक होगा। इंट्राडे में क्या है, 3:30 से पहले स्क्वायर ऑफ करना होता है। कोशिश करें कि आप 3 ओ क्लॉक से पहले खुद स्क्वायर ऑफ कर दें। अगर Upstox स्क्वायर ऑफ करती है तो आपको call and trade twenty rupees plus GST जो है ब्रोकरेज पे करना होगा। तो यहाँ पे वैलिडिटी जो है डे रखें, आईओसी और डे है तो हमेशा इसको डे रखें। आईओसी मतलब होता है immediate order cancel. Disclose quantity रहने दें, कुछ मत करें इसमें।
रिव्यू ऑर्डर पर क्लिक करें और बाई पे क्लिक कर दें। यहाँ पे देखें price, quantity, limit, intraday, day, buy पे क्लिक कर दें। क्योंकि ये लिमिट ऑर्डर है, जब तक ये प्राइस नहीं आएगा ऑर्डर ओपन होगा आपका। तो ऑर्डर हिस्ट्री में चले जाएं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे ऑर्डर को आपको कैंसिल करना है तो आप यहाँ पे कैंसिल पे क्लिक करके येस पे क्लिक करके कैंसिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखें आपका इंट्राडे दिखा रहा है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, मुझे मार्केट में बाई करना है। तो मैंने क्या किया, मॉडिफाई पे क्लिक किया। मॉडिफाई पे क्लिक करने के बाद क्वांटिटी सेम रहेगा, ये जो लिमिट है इसको आप कर दें मार्केट। जैसे ही मार्केट करेंगे आप रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करें, बाई पे क्लिक करें, आपका ऑर्डर जो है 446.60 पे बाई हो गया। तो ये तो आपका ऑर्डर बाई हो गया। अगर आपको ये ऑर्डर देखना है तो कहाँ देखना है, चले जाएं पोर्टफोलियो में। मैंने क्या बोला था आपको, होल्डिंग्स में आपको लॉन्ग टर्म वाले स्टॉक्स दिखेंगे, पोजीशंस में जो आपने ट्रेड किया है या फिर आपने बाई किया या फिर सेल किया है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखें एक्सिस Bank जो है वन क्वांटिटी, अभी एम टू एम ट्वेंटी फाइव पैसे या टेन पैसे का प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है। तो आपको जो है वेट करना है थ्री ओ क्लॉक तक। थ्री ओ क्लॉक तक देखें, चाहे प्रॉफिट हो रहा हो या लॉस हो रहा हो, आप जो है स्क्वायर ऑफ कर दें। तो स्क्वायर ऑफ कैसे करना है मैं आपको वो बता रहा हूँ, आप देखें। आप इस पर क्लिक करेंगे ऑर्डर पे, ऑर्डर पे क्लिक करेंगे तो आपको स्क्वायर ऑफ दिख रहा होगा, तो स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करना है। अगर आपको पोजीशन कन्वर्ट करना है इंट्राडे टू डिलीवरी तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपना जो है क्वांटिटी पुट कर दें और डन पे क्लिक कर दें, कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन उतने पैसे आपके अकाउंट में होने चाहिए, वो पूरा मार्जिन जो है ब्लॉक करेगा आपका, जितना कैश का मार्जिन है। तो यहाँ पे देखें मेरा प्रॉफिट में आ गया एक्सिस Bank. तो यहाँ पे आपको स्क्वायर ऑफ दिख रहा होगा, स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करें। यहाँ पे देखें क्वांटिटी वन, यहाँ पे देखें सिंपल मार्केट इंट्राडे। दोस्तों प्रोडक्ट इंट्राडे में आपने बाई किया है तो इंट्राडे में ही सेल करना है, आपने डिलीवरी में बाई किया है तो डिलीवरी में ही सेल करना है। आप दोनों को मिक्सअप ना करें कि इंट्राडे में बाई करके डिलीवरी में सेल कर रहे हैं, नहीं तो आप फंस जाएंगे, ऑर्डर आपका दो ओपन हो जाएगा। इंट्राडे वाला ऑर्डर तो थ्री थर्टी से पहले स्क्वायर ऑफ हो जाएगा, जहां आपको एक्स्ट्रा ब्रोकरेज पे करना पड़ सकता है। अगर लॉस हो गया तो वो अलग है। और डिलीवरी वाला ऑर्डर आपका जो है अगर आपके डीमैट में स्टॉक्स होगा तो वो सेल होगा, नहीं तो वो कैंसिल हो जाएगा। समझ गए? तो इंट्राडे में आपने बाई किया तो इंट्राडे में ही सेल करना है। यहाँ पे देखिए आपको मार्केट और लिमिट दिख रहा है, तो आपको जो है मार्केट पे सेल करना है तो मार्केट पे सेल कर सकते हैं, जो प्राइस मार्केट पे है उसी प्राइस पे आपका मार्केट पे सेल हो जाएगा। अगर आपको लिमिट पे सेल करना है तो आप लिमिट लगा दें और यहाँ पे देखें आपको प्राइस जो है पुट करना होगा। आपने 446 पे बाई किया था तो ऊपर ही प्राइस, जो प्राइस चल रहा है उससे ऊपर ही सेल करना होगा आपको। तो यहाँ पे 448 डाल दें तो 448 आएगा तो मेरा ऑटोमेटिक ऑर्डर सेल हो जाएगा। तो यहाँ पे रिव्यू पे क्लिक करें, सेल पे क्लिक कर दें। तो क्योंकि ये लिमिट ऑर्डर है आपको ऑर्डर्स में जाना है। ऑर्डर्स में जाने के बाद यहाँ पे देखिए इंट्राडे 448 पे आपका ऑर्डर पेंडिंग में है। आप सेम प्रोसेस कर सकते हैं और आपको कैंसिल करना है तो कैंसिल कर दें ऑर्डर। अगर आपको मॉडिफाई करना है तो यहाँ पे क्लिक करके ऑर्डर मॉडिफाई कर दें। अगर आपको लिमिट में सेल करना है तो लिमिट में, या फिर अगर आपको मार्केट में सेल करना है तो मार्केट में। तो मैं लिमिट लगा देता हूँ, यहाँ पे 447 का ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ। 446.50 है तो 447 का मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया और इसको सेल पे छोड़ दिया। तो जैसे ही ये 447 आएगा मेरा ऑर्डर जो है ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। यहाँ पे देखें, चले जाएं आप फिर से पोर्टफोलियो में, पोर्टफोलियो में गए, यहाँ पे देखें मेरा जो है ऑर्डर सेल हो गया। यहाँ पे एक्सिस Bank जीरो दिखा रहा है। मेरा जो 447 का ऑर्डर था वो सेल हो गया 40 पैसे प्रॉफिट में। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ऑर्डर्स में चले जाएँ, अभी देखें 447 का जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो गया मेरा, एक्सिस Bank वन क्वांटिटी। तो अभी आप देखेंगे तो 447 का जो ऑर्डर है यहाँ पे फिल हो गया मेरा, समझ गए। तो ऐसे करके जो है आप अपना ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 446.85 चल रहा है, तो मतलब ये प्राइस टच हो गया, उस प्राइस से मेरा पहले से ही ऑर्डर लगा हुआ था, इसलिए मेरा ऑर्डर जो है वो सेल हो गया है। तो ऐसे करके जो है आप देख सकते हैं जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा यहाँ पे। और कोशिश करें इंट्राडे ऑर्डर जो भी आप लेते हैं जीरो कर दें, खुद से जीरो कर दें, नहीं तो सिस्टम जीरो कर देगी लेकिन उसका ब्रोकरेज आपसे अलग ले लेगी, समझ गए। तो यहाँ पे देखें जीरो हो गया, जीरो हो गया, मतलब मेरा जो पोजीशन है वो क्लोज हो गया है, समझ गए। और मैंने दो डिलीवरी ऑर्डर लिया है, एक है निफ्टी आईटी का ईटीएफ और SBI का एक Bank का शेयर्स है, तो मैं उसको लॉन्ग टर्म के लिए लिया हूँ, तो उसको मैं होल्ड करूँगा। मेरे होल्डिंग्स में निफ्टी आईटी का जो ईटीएफ है वो पहले से ही है और SBI भी जो है पहले से ही है। तो मैं जो भी पैसे आते हैं पर डे के हिसाब से थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड रुपीज़, तो उसका मैं शेयर्स बाई करता रहता हूँ, क्योंकि इसमें डिलीवरी ब्रोकरेज तो लगता नहीं है, तो ये फ़ायदा कर जाता है। तो ऐसे करके जो है दोस्तों आप जो है इंट्राडे ट्रेड कर सकते हैं Upstox में बाई और सेल। दोस्तों ट्रेडिंग और Demat Account लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पे जाकर ट्रेडिंग और Demat Account ओपन कर सकते हैं। कोशिश करें हेल्प और सपोर्ट के लिए आप उसी लिंक से ट्रेडिंग और Demat Account ओपन करें, और कुछ भी क्वेरी हो आप मुझे टेलीग्राम या व्हाट्सएप पे पिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें, और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें नए नए वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद दोस्तों।